आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी इंडेक्स के बारे में। यहाँ देखेंगे तो ओवरऑल आज हमने अगेन देखा कि सेल ऑन राइज होते हुए दिखा है। निफ्टी, बैंक निफ्टी, सेंसेक्स और निफ्टी मिड कैप हंड्रेड में देखेंगे तो सभी निगेटिव में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। इसी बीच एक बड़ी खबर आई जो एज अ शेयर होल्डर अगर आप मार्केट के पार्टिसिपेंट हैं तो एक बड़ी खबर ये है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स के डाटा देखेंगे तो 22 मंथ लो पे आते हुए दिखा है, जो कि एक पॉजिटिव न्यूज़ रही है। इसके साथ ही यहाँ देखेंगे तो एफ का कंटिन्यूस एफ देखेंगे कैश में सेलिंग दिख रहा है। इवन यहाँ अगर फ्यूचर में भी देखें तो यहाँ कंटिन्यूस सपोर्ट नहीं दिखा है, जिसके कारण क्या हुआ है कि market continuous sell on rise दिखा है। जब तक एफ का सपोर्ट नहीं दिखता है मार्केट को अप ट्रेंड में जाने से थोड़ा मुश्किल हो सकता है। लेकिन यहाँ देखेंगे कि आज किस प्रकार से हेवली जो है बैंक निफ्टी में कॉल को सेल करा गया, इवन सपोर्ट बिल्कुल दिख नहीं रहा है। और अगर वन आवर के चार्ट पे देखें तो हायर हाई हायर लो के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। बैंक निफ्टी को ऊपर जाने के लिए 42,700 के ऊपर की क्लोजिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब तक इस क्लोजिंग को नहीं करता है तब तक पोजिशनली पोजिशनली कॉल बाइंग करने से बचेंगे। एक major support as of now देखेंगे तो 41,900 के आसपास का 900 टू 700 के बीच का डिमांड दिख रहा है। मल्टीपल टाइम इसको ब्रेकडाउन का अटेम्प्ट करा लेकिन वो नहीं रहा। इस समय थोड़ा कॉशन रहेंगे, अगर इसको ब्रेकडाउन करता है तो 40,000 तक के लेवल्स भी डाउन साइड में दिख सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखेंगे। इस समय अगर आप पुट लेते हैं तो स्मॉल क्वांटिटी के साथ ही लेंगे, क्योंकि यहाँ से एक बाउंस बैक भी दिख सकता है। क्योंकि जब भी डल मार्केट को शॉर्ट करना काफ़ी थोड़ा एक रिस्की माना जाता है, क्योंकि यहाँ से जब बाउंस बैक करेगा तो वो काफ़ी तेज़ी में होगा। या तो इस समय ट्रेड लेने से इग्नोर करें, या करते हैं तो पुट साइड छोटा छोटा ट्रेड लेंगे। और जब तक forty one, forty two thousand seven hundred के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करता है तब तक लॉन्ग पोजिशनली करने से बचेंगे। यहाँ निफ्टी के डाटा में भी देखेंगे तो हेवली इवन 7900 का भी एक मेजर रेजिस्टेंस बन चुका है। यहाँ देखेंगे कॉल के कंपैरेटिव, पुट के कंपैरेटिवली कॉल लगभग आज फाइव टाइम्स सेलिंग होते हुए दिखी है। यहाँ देखेंगे तो एक major resistance as of now Nifty के अंदर आपको देखने को यहाँ मिल रहा है। यहाँ देखेंगे ये जो ट्रेंड लाइन है इसको मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट करा ब्रेकआउट करने का, लेकिन वो फेल्योर रहा। 17,800 के आसपास का एक मेजर सपोर्ट है, इसको ब्रेकडाउन करता है तो 17,500 तक के भी लेवल दिखेंगे। और मेरा मानना है कि निफ्टी में तब तक लॉन्ग नहीं करना चाहिए जब तक 18,040 के ऊपर का क्लोजिंग इस जोन को जब तक ब्रेकआउट नहीं करता है लॉन्ग करने से बचना चाहिए।